सब्सक्राइब करें भी न्यूस को और बेल आइकन दबाएं मुख्य मंत्र युगी आदितिनात की कर्मस्थली गोरकपुर में आज से तीन दिवसी गोरकपुर महोत्सव का आगाज आज होगा सामाजिक, सांस्कृतिक और खेलकूत के बाहवायामी रंगों से सजे गोरागपुर महोत्सव का भी दिवतागाज गोरागपुर विश्व विद्याले में होगा तीन दिन तक चलने वाले इस उत्सव का उद्खाटन प्रदेश के राजिपाल रामनाई करेंगे विश्व विद्याले में बने मुख्य मंच पर महामहिम के साथ मानियों की मौजूद की कलाकारों के होईसलों को पंक लगाएगी सेखभई महोटसव की तरजपर गोरगपुर महोटसव में बॉलिवुट के कई दिगज कलाकारों के साथ फोग गायकी के दिगज भी महोटसव के मंच पर समाबंद ते नजर आएंगे इसके साथ स्थानी कलाकारों को सैक फई महोटसव की तरज पर अपनी प्रतिभाद दिखाने का मौका मिलेगा। खेलकूत, संस्कृति और शेक्षनिक प्रतियोगिताएं इस सुबह से ही शुरू हो गई है। दीन दयाल उपादियाए गोरकपूर विश्व विद्यले में आयूजित खेलकूत प्रतियोगिताओं के उद्घाटन कारिक्रम में खेल मंत्री चेतन जोहान के साथ ही खेलने देशक आरपी सिंग भी मौजूद थे। गोरकपूर महोत्सव को लेकर करीब एक महिने से चल रही तयारियां कल शाम तक पूरी होगी। आकृति को रंगोली से सजाए गई है। जगे जगे हलीडी स्क्रीन लगाए गई है। महोत्सव का समापन तेरह जनवरी को प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितिनाथ करेंगे। महोत्सव के पहले दिन ग्यारह जनवरी को मशूर गायक शंकर महादेवन अपने सुरों के जादू से महोत्सव की शाम में चार चांद लगाएंगे। वहीं महोत्सव के दूसरे दिन बारह जनवरी को भोजपुरी नाइट आयोजित होगी। जिसमें गायके वंकम पूजर ललित पंडित, गायक्षान, गायका भूमी त्रिवेदी और अनुराधा पॉडवाल अपनी प्रस्तुती से महोत्सव में समा बाधेंगे। 12 जनवरी को युवा दिवस है। युवा दिवस की मौके पर स्वामी विविकानन के जीवन पर आधारित नाटक का मंचन विश्व विद्या लेके दीक्षाबवन में किया जाएगा।